तो हेलो दोस्तो आज हम हमरे गाउ का देशी मुर्गा का कड़ी बनाएंगे तो चलो देखते हैं इस तरीके से गाउ की स्टाइल में हम बनाते हैं पूरा विडियो जोरूर देखना प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है और सबसे पहले हम मसाला को सब एक साथ द्यार कर लेंगे फिर हम चेंगो मेडिटेट करके रग देंगे थोड़ी देर के लिए तो ये देखिए हमारा देशी मुर्गा का चिकन अभी हम तेल डाल देंगे नमक को थोड़ा डाल देंगे और हल्दी को भी हम डाल देंगे एक एक करके सारे मसाला को हम एक साथ मिल्ट करके राग देंगे चलो हम देखते हैं लास तक पूरा वीडियो देखते हैं ना प्लीज और दोस्तो हम सबसे पहले अभी तेल को डाल कर आलू को हम फ्राय कर लेंगे फिर अलू डाल रहा हो अभी पहले फ्राय कर लेंगे तो हमारा आलू फ्राय हो चुका है अभी हम प्याज को डाल देंगे हाँ दोस्तो एक बत जुरू प्याज को अच्छी तरह फ्राय कर लेना ताकि गोल्डेन कलर आ जाए फिर हम एक एक करके मसाला को हम डाल देंगे तो दोस्तो देखिए कुछ इस टाइब का आना चाहिए ताकि आपका गड़ी भी बहुत अच्छी तरह बन सके तो चलो देखते हैं लस्तक हाँ दूस्तो हम चिकन के नदर थोड़ा सा कच्छा पेप्या डाल देंगे ताकि चिकन के लिए अटोड़ी दाल देंगे चिकन बहुत सोब्ड बन सके तो चलो देखते हम तो अल्मोस्ट देशी मूर्गा का चिकन बनके रेडी हो चुका है देखिए कितना बहुत सुन्दा लग रहे हैं बहुत ही टेश्टी हो आया है आप भी घर पे बनाईएगा तो वीडियो अगर पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कर देना दुस्तो और पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बाद बाद धनिया बाद झाल